खत्रों का खिलाडी सेजन 12 हाल ही का सबसे चर्चिश शो है। कई वीडियोज वायरल भी होते रहते हैं। आज इस वीडियो में जानते हैं एक ऐसे ही कंटेस्टन के बारे में जिनका नाम है प्रतीक सहचपाल। वो एक मशूर आक्टर, फिटनेस ट्रेनर और मॉडल है। वो पॉपिलर रियालिटी शो लव स्कूल के कंटेस्टन थे। उ जिसमें 1.4 मिलियन फॉलोज है। चार्मिंग प्रतीक के करियर के बारे में बताए, तो बच्चपन से ही फिटनेस और बॉडि बिल्डिंग से इंस्पार प्रतीक, हमेशा से ही फिटनेस ट्रेनर और नूट्रिशनिस्ट के रूप में अपना करियर बनाना चाहते थे। उन अपने वो एक्टिंग में अपना करियर बनाने के लिए मुंबई चले गए। जहां उन्होंने MTV के शो, MTV Roadies Extreme के लिए ओडिशन दिया, लेकिन उन्हें वहां सक्सेस नहीं मिला। पर पहली बार उन्हें लाइम लाइट तब मिला, जब वो MTV शो, Ace of Space में रुन अनप के तौर पर अनाउंस हुए, हाल ही में उन्हें Z5 की ओरिजनल वेब सीरीज बेबाकी में देखा गया, जो Z5 पर 30 अगस्ट 2020 को रिलीज हुई थी, 2019 में प्रतीक ने Big Boss 40 में भाग लेने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो कुछ और प्रजेक्स के शूटिंग में बिजी थे, लेकिन वो अगले सीजन में शामिल हो गए। में M.E.T. Law School में पढ़ाई की, जहां उन्होंने ला में ग्राजुएशन किया, प्रतीक सहच पाल 6 अलग-अलग भाशा जैसे हिंदी, इंग्लिश, पंजाबी, स्पैनिश, फ्रेंच और हरियानवी में भी बात कर सकते हैं, उनके लव लाइफ की बात करें तो एक्टरस काफी क्रिटिसाइस किया था और लोगों ने नेहा और उनके पती को सोशल मीडिया पर काफी ट्रोल किया था, तो ये थी प्रतीक सहच पाल की कहानी, ऐसे ही अगली एक कहानी लेकर हम आपके सामने हाजिर होंगे, इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं अगली वीडियो में, और हाँ, बेल आइकन को हिट करना ना भूले